Hello guys, welcome back to my YouTube channel love your look. आज मैं आप लोगों को ये सिल्वर जरी पट्टा साड़ी पहन के दिखाने वाली हूँ। ए टू जेड पूरा अच्छे से मैं दिखाने वाली हूँ, तो बीच में इसकी बिल्कुल भी मत करिएगा वीडियो को। देखिए यहाँ पे मैंने शेवियर पहना है। शेवियर पहन के साड़ी पहनना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है क्योंकि वो ऑटोमेटिकली आपका टाइट फिट हो जाता है। बट अगर आप कॉटन पेटीकोट यहाँ पे आप इसकी जगह पे पहने हो तो कोई बात नहीं, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि आपके जो फर्स्ट राउंड की टकिंग होती है बिल्कुल टाइट होनी चाहिए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है साड़ी ड्रेपिंग में हमारे फर्स्ट राउंड का टकिंग। अगर ये टाइट है तो पूरी साड़ी आपकी टाइट फिटिंग, टाइट फिट बिल्कुल ड्रेप होगी। अब यहाँ पे देखिए मैं पल्लू वाले पार्ट की तरफ आई हूँ, पीछे से घुमाते हुए इस पल्लू वाले पार्ट को सामने की तरफ ला रही हूँ और इस वाले बॉर्डर को मैं कमर में टक कर रही हूँ, वो इसलिए क्योंकि कई बार ऐसा होता है जब हम पल्लू के Pleats बना लेते हैं फिर हमें बाद में पता चलता है कि ये उल्टा बन गया है, तो पूरा हमें वापस से खोल के दोबारा बनाना पड़ता है। अब देखिए आपको Pleats बनाने के लिए मैं एक बहुत ही ईजी तरीका बता रही हूँ। अपने लिटिल फिंगर में फंसा रही हूँ, थंब से इसको दबा के पकड़ ले रही हूँ। बहुत ही बराबर से Pleats बनते हैं, सारे Pleats की चौड़ाई बिल्कुल एक बराबर होती है। इस तरह से बनाने के बाद जो बिगनर्स है वो इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। देखिए बहुत ही ईजिली मेरे सारे Pleats बनते जा रहे हैं। इस तरह से बनाने के बाद आपको क्या करना है, कई बार हमारे अंदर के Pleats थोड़े छोटे बड़े हो जाते हैं, उनको आपको एडजस्ट करना होता है। बहुत सारे लोग ये बातें नहीं बताते। देखिए मेरे अंदर के जो Pleats है वो सारे Pleats के अकॉर्डिंग थोड़ी सी पतली है, कोई बात नहीं, इसके इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बस आपको ध्यान रखना है जब आप इसको अरेंज करते हैं तो बिल्कुल गाइडलाइन फॉलो करिए, उसको बिल्कुल भी मत छोड़िएगा गाइडलाइन को। अब देखिए यहाँ पे मैंने एक सेफ्टी पिन लगाया है, थोड़े से डिस्टेंस पे पहले इसको मैं अपने एक एक Pleats को अच्छे से अरेंज करूँगी जिससे कोई कन्फ्यूज़न ना रहे। देखिए इस तरह से अरेंज करने के बाद आपको चाहिए तो आप ज़्यादा ज़्यादा डिस्टेंस पे अरेंज कर सकते हैं, नहीं तो आप थोड़े थोड़े गैप पे इसको अरेंज कर सकते हैं। दो से तीन बार इस तरह से अरेंज करने पे आप देखेंगे कि आपकी सारी Pleats बहुत ही अच्छे से बन चुकी है। इसको हमने शोल्डर पिन पे, शोल्डर पे सेफ्टी पिन से इसको पिन अप किया। अब ये वाला सेफ्टी पिन आपको बिल्कुल भी नहीं निकालना है जो सबसे पहले आपने सारे Pleats में लगाया हुआ था। अब अपने कमर तक की साइज़ का सारे Pleats को अच्छे से पहले आपको बनाना है, हाथों से इसको प्रेस कर लेना है। इससे क्या होता है जो हमारे सामने का Pleats है वो बहुत ही अच्छे से सेट हो जाता है। देखिए कमर में टक करने के बाद ये वाली प्रॉब्लम सबके साथ आती है, जो ये अंदर का बॉर्डर है वो नेक के साइड हमारे भागता रहता है। इसको क्या करना है, आपको बिल्कुल टाइटली ऊपर की तरफ लेके जाना है। लेके आने के बाद सारे Pleats के नीचे से सिर्फ इस इस वाले Pleats को और ब्लाउज़ को लेते हुए यहाँ पे मैंने पिनअप कर दिया है। अब कमर की फिटिंग बनाने के लिए आपको इस तरह से बॉर्डर को पिनअप करना है। थोड़े से फैब्रिक को नाप नाप के इस तरह से अंदाज के छोड़ देना है। देखिए इस तरह से छोड़ने के बाद अपने Pleats बनाइए। Pleats बनाने का वही तरीका है, बहुत ही ईजी है। इससे क्या होगा कि जब आप कोई कड़क फैब्रिक की साड़ी पहनते हैं या फिर सिल्क की साड़ियाँ पहनते हैं तो आपको चौड़े Pleats भी मिल जाते हैं। अगर इस तरह से आप बनाना चाहते हैं, जितना चौड़ा आप बना सकते हैं बना सक बन जाएगा इस तरह से, इस टेक्निक से। मैंने सारे Pleats बना लिए। अब एक प्रॉब्लम और सबके साथ आती है, ये ऊपर का Pleats छोटा रह जाता है। इसकी जगह पे आपको क्या करना है, अपने दो Pleats को खोल के एक चौड़ा सा प्लीट्स बनाना है, क्योंकि ऊपर के प्लीट्स का चौड़ा रहना और स्ट्रेट रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इससे आपके सारे प्लीट्स बहुत ही अच्छे से मैनेज रहते हैं। आपकी इस ऊपर की प्लीट्स राइट राइट साइड नहीं भागनी चाहिए। इसके बाद मैंने इसको अच्छे से सेट किया, बेली बटन के सामने इसको मैंने अच्छे से टक कर लिया। देखिए टक करते टाइम आपको ध्यान रखना है, बहुत ही नीट एंड क्लीन टक करना है। फिर लगे हाथ में एक सेफ्टी पिन लगा रही हूँ इस वाले बॉर्डर को लेते हुए, जिससे कि ये बॉर्डर नीचे की तरफ ना जाए। वैसे भी मैंने सेफ्टी पिन लगाया है तो ये नहीं जाएगा। देखिए इस तरह से लगाने के बाद जो थोड़ा सा फैब्रिक हमने छोड़ा हुआ था नाप के, आपको क्या करना है, इसको बिल्कुल टाइटली खींचना है। इतना खींचना है कि नीचे से कहीं आपकी साड़ी उठ ना जाए, आप उठने बैठने में कंफर्टेबल रहें, बस उतना ही आपको खींचना है। इसके बाद हमने इसको ट्विस्ट करके उसी जगह पे टक कर दिया है सारे फैब्रिक को। तो यह है मेरी सारी ड्रेपिंग का फाइनल लुक। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। मिलती हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ओम साई राम।